नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel Wealth Saga. Burger King का आईपीओ आ रहा है, लेकिन बर्गर किंग का आईपीओ जितना ही ग्लैमरस दिख रहा है बाहर से, अंदर के जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जब मैं आपके साथ शेयर करूंगा तो शायद आप सरप्राइज हो जाएंगे। तो उसके बाद आप डिसीजन ले सकेंगे कि बर्गर किंग के आईपीओ में आपको इन्वेस्ट करना है या फिर इसको यहीं पर ड्रॉप करना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें जब कभी भी हम लोग नया वीडियो अपलोड करें, क्योंकि हम लोग इसी प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आगे भी लाते रहते हैं ऑन डेली बेसिस। तो हम लोग ज़्यादा समय ज़ाया ना करते हुए शुरू करते हैं। दोस्तों, बर्गर किंग के सिमिलर सेगमेंट में, बर्गर किंग जिस सेगमेंट में काम करता है, फास्ट फूड बिजनेस में काम करता है, उसी बिजनेस में एक और कंपनी काम करती है जो कि इंडियन स्टॉक मार्केट में लिमिटेड है। उसका नाम है वेस्ट लाइफ। वेस्ट लाइफ ये स्टॉक लिस्टेड है। तो वेस्ट लाइफ डेवलपमेंट आपको मालूम होना चाहिए, ये वो स्टॉक है जो कि मैकडी, मैकडोनल्ड्स के फ्रेंचाइजी को ओन करता है और रन करता है। ये स्टॉक भी अगस्त 2019 में लिस्ट हुआ था और approximately at the price range of 300 sub 300 level, और 300 के लेवल से ये प्री कोविड, कोविड से पहले स्टॉक 500 रुपये तक गया था और अभी ये स्टॉक करेक्ट करके फिर से उसी प्राइस रेंज पे आ गया था जिस प्राइस रेंज पे ये स्टॉक लिस्ट हुआ था। कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि ये स्टॉक ऑलमोस्ट अपने उसी फेयर वैल्यू पे आ गया था जिस फेयर वैल्यू पे ये लिस्ट हुआ था, लेकिन अभी इस स्टॉक ने पिकअप शुरू किया है। लेकिन अगर आप इसको कंपेयर करेंगे विद बर्गर किंग तो फिर आप सरप्राइज हो जाएंगे। सरप्राइज क्यों हो जाएंगे मैं उसको अभी आपको बताता हूं, क्योंकि वेस्ट लाइफ और बर्गर किंग सेम सेगमेंट में काम करते हैं। ये भी बर्गर बेचते हैं, वो भी बर्गर बेचते हैं। और अगर आप, मतलब ऐसा मेरा पर्सनल यूज़र एक्सपीरियंस है कि आप बर्गर किंग के अगर बर्गर को खाएंगे और अगर आप मैकडी के बर्गर को खाएंगे तो you will find a stark difference. And मुझे समहाउ बर्गर किंग का बर्गर पसंद नहीं है। और let me tell you friends, ये कोई मजाक नहीं कर रहा हूँ मैं। If the if you do not like the product of any particular company, at least I will not personally would like to invest in that company. इस बारे में अभी आपको ज़्यादा ड्वेल करके बताऊंगा। पहले हम लोग क्विकली एक बार नज़र डाल लेते हैं वेस्ट लाइफ के रिजल्ट्स के बारे में। तो वेस्ट लाइफ के अगर आप रिजल्ट्स देखेंगे 2017, 18, 19, 20, that is McD, I am talking about McD, McDonald's. तो मैकडोनल्ड्स का रेवेन्यू आप देख सकते हैं इंडिया में ज़बरदस्त तरीके से ऊपर जा रहा है, लेकिन जिस चीज़ में वो स्ट्रगल कर रहे हैं वो है उनकी प्रॉफिटेबिलिटी। ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल प्रॉफिटेबिलिटी पे काम हो रहा है। मेरी बात समझ में आ रही है आपको? 2017 loss, 18 almost negligible, 19 negligible, 2020 again it is more or less negligible only. So ऐसे निग्लिजिबल प्रॉफिट्स पे वेस्ट लाइफ डेवलपमेंट काम कर रही है। अगर मैं अभी आपको you know अभी just a moment back, just a moment ahead, I will tell you the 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 financials of Burger King, तो आप सरप्राइज हो जाएंगे कि ये फाइनेंशियल्स आपको कहीं ज़्यादा अच्छे दिखाई पड़ेंगे as compare to Burger King.
बर्गर किंग के मैं आपको फाइनेंशियल दिखाऊं उससे पहले वेस्ट लाइफ के मैं थोड़े से और फाइनेंशियली डीप जाना चाहता हूं। तो अगर हम टोटल रेवेन्यू के बारे में बात करें, जैसा कि मैंने आपको बताया टोटल रेवेन्यू इसका साल साल दर साल बढ़ता चला जा रहा है। आप देख सकते हैं 950, 1152, 1415, 1560 बढ़ रहा है। लेकिन अगर हम लोग बात करें नेट इनकम की या फिर अर्निंग पर शेयर की, क्योंकि अर्निंग पर शेयर दिखाता है, बेसिकली रिफ्लेक्ट करता है कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी, तो उससे आप बेहतर गेज कर सकेंगे कैसा उसका परफॉर्मेंस चल रहा है। तो अर्निंग पर शेयर आप देखेंगे कितनी ज़्यादा ड्वेंडलिंग है। आप देख रहे हैं 0.77 नेगेटिव, 0.82, 1.36, माइनस 0.47, और वो रिफ्लेक्ट किसको करता है? प्रॉफिटेबिलिटी को। अगर आप प्रॉफिट को देखेंगे, नेट इनकम को देखेंगे तो you will find minus twelve point one one, मतलब लॉस 2017 में लॉस, फिर उसके बाद प्रॉफिट 13, उसके 21, फिर उसके बाद लॉस। तो ओवरऑल कंपनी की जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो ड्वेंडलिंग है। और 2020 के जो ये रिजल्ट्स हैं इसमें क्या चीज़ फैक्टर इन नहीं है? कोविड के रिजल्ट्स, कोविड का इंपैक्ट फैक्टर इन नहीं है, क्योंकि 2000 फाइनेंशियल ईयर 2020 तो मार्च में खत्म हो गया ना, और कोविड का सारा इंपैक्ट कब से स्टार्ट हुआ है? ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च ऑनवर्ड्स। तो ओवरऑल आप देखेंगे कि जो इस सेक्टर का लीडर है मैकडी, उसकी बैलेंस शीट गड़बड़ हो रखी है। अगर हम लोग बर्गर किंग को देखें तो let's see what is visible. अगर अगर हम लोग बर्गर किंग को देखते हैं तो बर्गर किंग के एसेट्स को अगर हम लोग कंपेयर करें 2018 से 2020 को, तो एसेट्स इनके बढ़ रहे हैं almost you know every year the assets are increasing. Revenue के बारे में बात करें तो revenue of the company is also increasing every year. देखिए 2018 में इनका रेवेन्यू वाज ऑलमोस्ट 4000 करोड़, उसके बाद ऑलमोस्ट 6500 करोड़, उसके बाद 8500 करोड़, और अभी तक इनका सितंबर दैट इज दो क्वार्टर में इट इज़ 1500 करोड़, जो कि आप समझ सकते हैं अगर इसी रेट में चलता रहा तो it will be approximately 3000 crore. तो इसका क्लियर कट इंपैक्ट दिखाई पड़ रहा है इनके इनके रेवेन्यू मॉडल पे, तो जो कि ऑलमोस्ट उसी स्टेट पे आ गया है जिस स्टेट पे वो शुरू किया था उन्होंने 2018 में बिजनेस। तो 2018 के फाइनेंशियल्स पे स्टॉक फिर से आ गया। लेकिन अगर बात करें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, तो आप देखिए बम्पर लॉस, मतलब जो वेस्ट लाइफ डेवलपमेंट है उसमें आप देखेंगे no profit no loss no profit no loss पे धंधा चल रहा है। इसमें तो लॉस मेकिंग कंपनी है, अच्छे खासे लॉस में आपको कंपनी दिखाई पड़ रही है, minus eight two two, minus three eight two, minus seven six five, minus one one eight nine. अब बताओ इस प्रकार के फाइनेंशियल्स वाली कंपनी में आप इन्वेस्ट करना पसंद करेंगे? पहली चीज़ तो ये आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताइए, do you like the financials of West Life Development और you are liking the financials of Burger King? Let me know in the comment section. अब अगर आपने ये डिसाइड कर लिया है कि किस प्रकार के फाइनेंशियल्स में आपको चॉइस ज़्यादा अच्छी लग रही है, किस प्रकार के फाइनेंशियल फाइनेंशियल्स आपको ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं, फिर आप डिसाइड करिए कि भाई कंपनी के आईपीओ में इन्वेस्ट करने पर उसमें क्या हमको बेनिफिट मिल सकता है। अगर कंपनी के प्राइस बैंड के बारे में बात करें तो जो कंपनी लिस्ट की जा रही है, बेसिकली आपको स्टॉक इशू किए जा रहे हैं पब्लिकली, वो मिल रहा है fifty nine to sixty rupees per share, मतलब हर शेयर के आप 59 से 60 रुपीज़ पे करेंगे तब आपको कंपनी का एक शेयर मिलेगा, जिसमें कि कंपनी के फाइनेंशियल्स मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर लिए। और बात करें अभी कंपनी ने लेटली लेटली ही कंपनी ने अपने शेयर्स को रेस, अपने शेयर्स को सेल करके कुछ पैसा भी रेज किया है as far as pre IPO fund raising is concerned. और प्री आईपीओ में जो उन्होंने फंड रेज किया है वो किया उन्होंने 58.5 रुपीस पर शेयर पे। तो कहने का मतलब क्या हुआ, इसमें एक चीज़ क्लियर कट निकल करके आती है कि जो शेयर का प्राइस है वो बिल्कुल फेयरली वैल्यूड है as far as companies fundamentals are concern. तो जिस प्रकार से कंपनी के फंडामेंटल्स ड्विंडलिंग हैं या थोड़े से वीक हैं, उस प्रकार से उन्होंने शेयर के प्राइस को भी रखा हुआ है। तो ऐसा नहीं है कि ये शेयर महंगा है, मतलब शेयर के फंडामेंटल्स के हिसाब से ये शेयर फेयरली वैल्यू वैल्यूड है, क्योंकि प्री आईपीओ फंडिंग भी ऑलमोस्ट इसी प्राइस रेंज पर हो चुकी है 92 करोड़ की बिफोर आईपीओज इशू। अब इस आईपीओ में होने क्या वाला है? इस आईपीओ में दो कार्रवाई होने वाली है। पहली चीज़ तो कंपनी फ्रेश शेयर्स इशू करेगी वर्थ रुपीज़ 810 करोड़ के। बेसिकली उससे पैसा रेस किया जाएगा कंपनी के लिए, तो उससे 810 करोड़ रुपीज़ रेस किए जाएंगे। उसमें 450 करोड़ के फ्रेश इशू ऑफ शेयर होंगे। I said 810 crore, तो 810 की टोटल कैपिटल रेस की जाएगी आउट ऑफ दिस आईपीओ. 450 करोड़ रुपए के फ्रेश शेयर इशू किए जाएंगे। इसके अलावा 60 मिलियन शेयर 60 मिलियन शेयर्स को सेल करेगा इसका जो प्रमोटर ग्रुप है, that is QSR Asia private limited, 60 rupees के प्राइस पर। मतलब वो अपना माल आपको बेच करके, आपको थमा करके, हर शेयर का 60 रुपये आपसे लेकर के इससे एग्जिट मारेंगे, एग्जिट मारेंगे या फिर पार्शियली सेल करेंगे, सेल करेंगे, I am sure partially sell करेंगे, लेकिन कुल मिलाकर के अपनी होल्डिंग को कम करेंगे। और कितना कम करेंगे उसको देख लेते हैं। तो जो कंपनी के शेयर होल्डर की इशू से पहले की होल्डिंग है वो है इस समय ऑलमोस्ट 100%, लेकिन इस आईपीओ के बाद प्रमोटर की शेयर होल्डिंग रह जाएगी मात्र 53%। ऐसे में दोस्तों अगर promoter holding is going down drastically so much, अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं कि नहीं, ये आपके लिए एक दूसरा प्रश्न है। क्या आप इस शेयर होल्डिंग से पोस्ट आईपीओ खुश हैं? अगर आपको लगता है let me know, <clears throat> beg pardon, let me know in the comment section. अब बात आती है अगर आप खुश हैं, if you are satisfied कि यस, इस अगर इस प्रमोटर होल्डिंग से मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, कंपनी की ये फंडामेंटल्स के हिसाब से प्राइस फेयरली वैल्यूड है, मैं इसमें इन्वेस्ट करना चाहता हूं फॉर लिस्टिंग गेंस, तो फिर अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो मिनिमम लॉट मिलेगा पंद्रह हज़ार रुपये का, बिकॉज उसमें शेयर्स आएंगे two fifty at the price range of rupees sixty, और मैक्सिमम आप शेयर इन्वेस्ट कर सकते हैं, आपको मालूम होना चाहिए as a retailer up to rupees two lakh in any IPO. तो दो लाख रुपये तक का आईपीओ में आप निवेश कर सकते हैं, तो उसमें आपके मिलेंगे तेरह लॉट, जिसमें आपको मिल सकते हैं 3250 शेयर्स, और उस लॉट की वैल्यू होगी 1,95,000। तो अगर आप एक शेयर बिड करना चाहते हैं वो होगा ढाई सौ रुपये का एक लॉट, और पंद्रह हज़ार रुपये आपको निवेश करने पड़ेंगे, और मैक्सिमम आप थर्टीन लॉट्स बिड कर सकते हैं।
अब आपका क्वेश्चन होगा कि सर इस आईपीओ में पैसा बनेगा कि नहीं बनेगा, पहले मुद्दे पे आओ, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट डेटा है वो भी आपके साथ मुझे शेयर करना है। आईपीओ ओपन होगा सेकेंड ऑफ दिसंबर को, क्लोज होगा फोर्थ ऑफ दिसंबर को, और अगर आप लकी हैं, if you are lucky you will be getting the allotment, और अलॉटमेंट हो जाएगा और उसका शेयर की लिस्टिंग डेट है फोर्टीन्थ ऑफ दिसंबर। शेयर आपके अकाउंट में ऑलरेडी ग्यारह तारीख को आ जाएंगे और चौदह तारीख को ये लिस्ट होगा। प्रॉफिट या no profit, no profit, loss, listed discount पे होगा कि नहीं होगा वो तो समय बताएगा, लेकिन आज के दिन क्या चल रहा है जरा उस पर नज़र डाल लेते हैं। नज़र डालने से पहले मैं एक बार फिर से आपको एक चीज़ इंपॉर्टेंट है जो कि मैं आपको दोहरा देना चाहता हूं कि इस कंपनी के जो शेयर्स आपको मिलेंगे उसकी फेस वैल्यू है रुपीज़ टेन, दस रुपये की फेस वैल्यू का शेयर है और हर एक शेयर जो कि आपको सिक्सटी रुपीज़ के प्राइस पे मिलेगा, फिफ्टी नाइन टू सिक्सटी, आप ऑफकोर्स सिक्सटी रुपीज़ पे उसको बिड करेंगे। ये शेयर दोस्तों मेरी समझ से, मेरी आंखों की जैसा कि मेरी रीडिंग जाती है as far as as far as companies fundamentals are concern, fairly valued price है। मैं इसको महंगा नहीं कहूँगा, मैं इसको सस्ता नहीं कहूँगा, फेयरली वैल्यूड कहूँगा, क्योंकि इससे अभी अभी प्री आईपीओ प्राइस पे बिल्कुल ऑलमोस्ट इसी प्राइस पर you know पैसा उठाया गया है। तो uh, जब किसी बड़े इन्वेस्टर से, एंकर इन्वेस्टर से पैसा प्री आईपीओ उठाया जाता है और उसके प्राइस ऑलमोस्ट अगर लिस्टिंग प्राइस मतलब जिस हिसाब से उनके आईपीओ का प्राइस बैंड है उस हिसाब से होता है, तो आप एक ब्रॉड आइडिया लगा सकते हैं कि इसका जो प्राइस है वो ऑलमोस्ट फेयरली वैल्यूड ही है। अब बात आती है कि कंपनी का जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है, अगर मतलब आज की डेट पे, if if you talk about today, आज की डेट पे अगर आप बात करें कंपनी का शेयर कितना कितने प्रीमियम पे ट्रेड हो रहा है ग्रे मार्केट प्रीमियम, तो वो बीस से पच्चीस रुपए के ग्रे मार्केट प्रीमियम पे ट्रेड हो रहा है। मतलब क्या है, साठ रुपए का स्टॉक अप्रॉक्सीमेटली eighty to eighty five rupees पे लिस्ट होगा, ऐसी एक्सपेक्टेशन आप आज के दिन रख सकते हो। लेकिन फोर्टीन्थ ऑफ दिसंबर को क्या होगा इसकी कोई गारंटी नहीं ली जा सकती है, क्योंकि ग्रे मार्केट प्रीमियम बहुत तेज़ी से फ्लक्चुएट होता है और generally by the day it is listed, by the day stock is listed, बिल्कुल ज़मीन आसमान का फ़र्क भी हो सकता है। आज के दिन बीस रुपये दिखा रहा है, जिस दिन लिस्टिंग होगी हो सकता है उस दिन निगेटिव में हो। बेसिकली उस दिन आपको दिखा सकता है कि ये स्टॉक you know premium की जगह पर डिस्काउंट पे लिस्ट होगा। वो डिपेंड करता है मार्केट के क्या रेट चल रहे हैं, मार्केट की क्या सिचुएशन चल रही है, मार्केट की मार्केट कहीं गिरावट में तो नहीं है। लेकिन एज ऑन डेट की बात करें तो दोस्तों स्टॉक में आपको बीस परसेंट अप्रॉक्सीमेटली थर्टी थ्री परसेंट की प्रीमियम पे लिस्ट होने की उम्मीद दिखाई पड़ रही है। अब इसमें निवेश करना है कि नहीं करना दोस्तों ये आपके ऊपर छोड़ता हूँ, लेकिन अगर आप निवेश करना चाहते हैं एटलीस्ट एटलीस्ट आप वेरी फर्स्ट डे वेट करें, थोड़ा देखें क्या सेंटिमेंट चल रहा है, कैसा सब्सक्रिप्शन रहा है। अगर फर्स्ट डे सब्सक्रिप्शन प्रॉमिसिंग रहेगा तो I will make the second video और मैं भी ये भी बताऊंगा कि क्या मैं इसमें इन्वेस्ट कर रहा हूं कि नहीं। उसके बाद you can take your call and thereafter you can invest. Otherwise आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से डिस्कस कर सकते हैं कि इस आईपीओ में आपको कैसा ट्रेड लग रहा है, प्रॉमिसिंग है कि नहीं है। मेरे हिसाब से इस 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 कंपनी में ज़्यादा प्रॉमिसिंग मुझे बिजनेस मॉडल तो नहीं दिखाई पड़ रहा है as far as its competition is concern. अगर हम लोग बात करें इस सेगमेंट में जो बेस्ट स्टॉक है वो है जुबिलेंट फूड वर्क्स, कोई उसका सानी ही नहीं है, there is no competition at all. जैसे ही आप बात करते हैं you know Jubilant food works की, बिल्कुल आउट ऑफ क्वेश्चन है, मतलब उसका जो बिजनेस मॉडल है, उसका जो प्रॉफिटेबिलिटी है, it is just you know कोई इसके आसपास ही नहीं है। लेकिन अगर बर्गर किंग के आईपीओ के प्राइस के बारे में बात करें, प्राइस बैंड के बारे में बात करें, तो वो रीजनेबली वैल्यूड है, ठीक ठाक प्राइस रेंज में मिल रहा है। अगर आप लिस्टिंग गेन के लिए लेना चाहते हैं बिड कर सकते हैं, लेकिन फर्स्ट डे का सब्सक्रिप्शन डेटा बिना देखे उसको पहले दिन बिड नहीं करना। This is just small pearl of wisdom which I wanted to share with you. Thank you so much for giving a precious time. I hope आपके कुछ पर्सपेक्टिव क्लियर हुआ होगा। Bye bye for now.